Hello, मैं हूँ तौसीफ और आप देख रहे हैं Believe for You आज का ये वीडियो एनिमेशन के बारे में है और इस वीडियो के लिए मेरे पास बहुत सारे रिक्वेस्ट आए हैं किसी ने पूचा एनिमेशन वीडियो कैसे बनाते हैं तो किसी ने पूचा इसके लिए कौन सा सौफ़वेर यूज कते हैं और ऐसे ही बहुत सारे सवाल किये गए मुझसे तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ अनिमेशन के बारे में अगर आप अपने वीडियो का ध्यान, अटेंशन पूरी तरह अपने वीडियो पर करना चाहते हैं तो इसके लिए अनिमेशन एक बहुत ही पावरफुल की है प्राक्टिकली अगर आप दो वीडियो बनाते हैं सेम टॉपिक पर एक में आपने अनिमेशन यूज किया है और दूसरे में सिंपल टेक्स और इमेजिज सेम टॉपिक और कॉंटेंट होने के बावजूद अनिमेशन को लोग ज्यादा पसंद करेंगे तो चलिए हम लोग देखते हैं कि किस सॉफ्ट्वेर या वेबसाइट की हर्प से हम अनिमेशन बना सकते हैं मैं आपको तीन सॉफ्ट्वेर या वेबसाइट के बारे बे बताऊंगा जिससे आप बहुत ही बहतरी ब्यूटिफुल अनिमेशन बना सकते हैं और आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि इन तीनों में से आपके लिए बहतर कौन है नमबर थ्री पर है पावटून तो चलिए पावटून की वेब साइट पर चलते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर हम अनिमेशन कैसे बनाएंगे www.pautoon.com create animated videos and presentation it's free and it's awesome ओके start now यहाँ पर आप sign up कर सकते हैं मैं simply यहाँ से facebook से sign up करूँगा यह कोई पावटून के ओपर tutorials नहीं हैं कि मैं आपको step by step बताऊँगा मैं आपको simply इसका features में आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसमें क्या है और इसका interface में आपको दिखाना चाहता हूँ कि आपको decide करें कि यह आपके लिए useful है या नहीं simply मैं यहाँ पर start tour है न यहाँ पर मुझे बताया जाएगा कि कैसे कैसे project create करना है फिलार मैं इसे skip कर देता हूँ themes and templates आप यहाँ से choose कर सकते हैं बहुत सारे templates यहाँ पर already दिये हुए हैं या फिर आप blank choose कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर blank choose करूँगा यह है Powtoon का interface तो चलिए एक छोटा सा project इसमें बनाते हैं सबसे पहले आप scroll down करके नीचे आईए यहाँ से background choose कर सकते हैं मैं यहाँ से background मैंने choose किया और मैं इसमें पहले कुछ text include करता हूँ यहाँ से मैंने text include किया इसमें I love Billy अब इसे आप यहाँ से arrange कर सकते हैं जहाँ भी drag करके आप इसे डाल दे अब यहाँ पर कुछ features है left side में नीचे की तरफ यहाँ पर अगर देखें तो enter and exit यहाँ पर है up, down, right, left मतलब अगर right की तरफ करते हैं तो यह right की तरफ से आएगा बीच में and right कर दिया मैंने और वैसे ही exit में मैंने कर दिया यह left की तरफ जाएगा अब अगर इसे हम slide करके देखें तो आप एक effect देखेंगे यहाँ से आया और यह center में है और यहाँ से चला गया अब इसमें हम लोग कुछ characters include करते हैं, characters मैंने यहाँ से animation character चूज किया इससे अपने हिसाब से arrange कीजिए, resize कीजिए उसके बाद यहाँ से ओके and यहाँ timeline में आप देख सकते हैं, timeline में अब देखिए हो यहाँ पर, यहाँ पर जो अभी है 9 seconds तक यह हमारा text include रहेगा वैसे ही अगर pop-up है तो pop-up हमारा last में आएगा and यह जो musician है हमारे यहाँ पर, इसे मैं कर देता हूँ कि यह 2 seconds के बाद यहाँ पर आ जाएंगे और last तक रहेंगे 10 seconds तक और यह हमारा heart है यह आएगा 6 seconds पर and यह full 10 seconds तक रहेगा अब यहाँ पर इसे अगर हम slide करके देखें, तो देखिए text आया and यह musicians आप आया तो इस तरीके से आप यहाँ से slide create कर सकते हैं, आपको कुछ import करना है तो यहाँ पर images import कर सकते हैं एक नया page include कर सकते हैं यहाँ और भी बहुत सारे characters, बहुत सारी चीज़े हैं यहाँ वैसे ही यहाँ पर image holders है अगर आपको किसी holder के अंदर image डालना है तो आप वो डाल सकते हैं, for example यहाँ से मैं कुछ यहाँ पर upload करता हूँ, upload and मैंने यह select किया and इसे मैंने select किया and insert image तो यह देखें इस computer के अंदर यह image insert हो गया, तो यह था basic editing आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारे features हैं, बहुत ज़ादा character यहाँ पर available नहीं हैं, बहुत सारी चीज़े नहीं हैं यहाँ पर अगर आप basics अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं फाइनली जब आपका project ready हो जाया तो आप यहाँ से preview करके देख सकते हैं, कि आपका project कैसा दिखेगा जब फाइनली आप project create कर लेते हैं तो आप यहाँ से export कर सकते हैं, आप सिर्फ इसे ही YouTube पे upload कर सकते हैं, क्योंकि यह जो आपका है free account है यहाँ पर अगर आप premium account लेते हैं, तो आपको कुछ extra features मिलेंगे यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा, कि अगर आप free या trial account यूज़ करते हैं, तो आप इससे बने project का commercial यूज़ नहीं कर सकते हैं आप इससे YouTube पे monetize नहीं कर सकते हैं, इससे earning नहीं कर सकते हैं अगर आप इसका commercial यूज़ करना चाहते हैं, तो आपको paid या pro plan लेना होगा तो चलिए premium account की बात अगर हम लोग कर रहे हैं, तो इसके price list को हम देख लेते हैं इसका सबसे कम का जो plan है, वो $0 का plan है, जिसमें बहुत सारा limitations है कि आप watermark remove नहीं कर सकते हैं, कोई किसी तरह की privacy नहीं रहेगी, आपको support नहीं मिलेगा तो इसका सबसे पहला plan जो है, अगर आप annually लेते हैं, तो आपको $19 per month pay करने पड़ेंगे या फिर अगर आप monthly लेते हैं, जो pro plan है, तो आपको $59 per month pay करने पड़ेंगे जिसमें सारे features available हैं, आप HD download कर सकते हैं, आपको 20 music tunes मिलेंगे, उसी तरीके से 18 a style मिलेंगे, आप to 15 minute तक pro में, आप 15 minute तक के ही video only बना सकते हैं उसी तरीके से अगर यहाँ पर business है, तो business में अगर आप annually pay करते हैं, तो $59 per month अगर आप इस plan को, business plan को आप मंधली के हिसाब से यूज़ करते हैं, तो $127 per month आपको pay करने पड़ेंगे, इसमें कुछ extra features include हो जाते हैं तो आप अपने हिसाब से decide कर सकते हैं कि कौन सा plan आपके लिए बहतर है, तो चलिए ये था पावटून के बारे में, अब हम लोग चलते हैं, next software की ओर, जिससे हम whiteboard animation बना सकते हैं number two पर है video scribe, अगर आपको इस catching पसंद है, तो ये software आपका favorite software होगा, तो चलिए video scribe के website पे चलते हैं तो simply link बार में type कीजिए www.videoscribe.co और interpress कीजिए, ये है video scribe का website, आप यहाँ से 7 days के लिए trial ले सकते हैं, तो simply आप यहाँ पे email address enter कीजिए, और sign up कीजिए, उसके बाद आप इसे download कर सकते हैं, तो मैंने already download किया हुआ है, मैं आपको उसका interface दिखाता हूँ, ये है sparkol, video scribe, और पहले आपको login करने परेंगे, जिससे आपने sign up किया था, अगर आप trial यूज़ कर रहे हैं, तो आपको internet connection की जरुवत होगी, इस software को use करने के लिए, तब ही आप login कर पाएंगे, login, यहाँ पर how to video है, तो मैं इसे cut कर देता हूँ, तो मैं यहाँ से simply create new project में जाता हूँ, और यह है इसका editing interface, मैं यहाँ से कुछ इसमें image import करता हूँ, यह देखिए, इसकी पूरी library यहाँ से open हो गई, मैं यहाँ से people's में जाता हूँ, and यहाँ से मैं को character select करता हूँ, और example, यह character मैंने select किया, इसे आप जहाँ पर भी arrange करना चाहिए, आप arrange कीजिए, resize कीजिए, और camera set कीजिए सबसे पहले, आप यह चाहते हैं कि यह project area है आपका, इसमें यह image यहाँ पर हो, मैंने इसे यहाँ पर camera set कर दिया, और इसमें मैं कुछ text include करता हूँ, I want to subscribe, believe for you, और इस text को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, इसे भी आप अपने हिसाप से resize कर सकते हैं, और मैं इसका भी यहाँ पर camera set कर दिता हूँ, उसके बाद हम लोग चलते हैं, इसकी property में और देखते हैं कि यह कैसे आएगा, कैसे जाएगा, कैसा effect होगा, तो सबसे पहले अगर उपर मैं देखें, तो यहाँ पर draw, move in and move, यहाँ पर draw का option select है, मैं इसकी timing कुछ यहाँ पर कम कर देता हूँ, मैं चाहता हूँ कि 3 second में यह draw हो जाए, यह 2 second में यह draw हो जाए, and यह मैंने select कर लिया, और यहाँ से मैं hand select कर देता हूँ, कि यह किस तरह draw होगा, ओकै, यहाँ से मैं कुछ basics hand जो है, वो select कर लिया हो, आप यहाँ से preview देख सकते हैं, कि कि किस तरह के draw होगा, और मैंने इंटर प्रेस कर दिया वैसे ही image में जाकर कि मैं इसकी कुछ editing कर देता हूँ यहां से मैं चाहता हूँ कि यह जो है hand के तुरू move कर गया है यहां पे, अब किधर से move हो नीचे से, उसका यह set कर सकते हैं इसकी भी आप animation timing सेट कर सकते हैं, मैं चाहता हूँ कि यह 3 सेकेंड के अंदर यह animate होकर के आ जाए और यहां से भी मैं hand select कर लेता हूँ मैं यह hand select कर लेता हूँ और यहां से मैंने प्रेस कर दिया, अब इसे मैं preview कर कर देखता हूँ, देखिया आप कैसा effect होगा पहले यह image है, उसके बाद यह है तो आप अगर चाहते हैं कि यह पहले हो तो जैसे देखिये, इसको simply यहां से मैंने drag करके इससे पहले कर दिया यहां से भी आप preview कर सकते हैं यह जो timing है, इसका 3 second काफी लंबा timing है इस वैसे काफी slow आ रहा है तो यह software काफी useful है, इसमें आप text include कर सकते हैं chart include कर सकते हैं, music include कर सकते हैं इसमें इनकी अपनी बहुत सारी music tunes available है आप चाहें तो recording कर सकते हैं आप import भी कर सकते हैं अपनी images और इसकी सबसे खास बात यह है कि इसमें जो भी image है वो SVG format में होता है तो आप internet से भी SVG format में आप download कर सकते हैं for example जैसे कि मैं यहां से एक import करता हूँ एक SVG image and desktop पे मैंने रखा हुआ है desktop and यह देखे SVG format में है यह तो आप यहां से इससे set करते हैं आप SVG format में आप इससे डाउनलोड कर सकते हैं मैं इसका भी camera यहां से sit कर देता हूँ and then इसकी properties में जाके मैं draw and यह जो draw होगा यह 3 second के अंदर draw होगा और hand में select कर लेता हूँ यहां से actually यहां पे और भी बहुत सारे जैसे कि मैं इसमें जाता हूँ तो यह देखे यहां पे बहुत सारे pane and you know rubber इस तरह के options यहां पे available है तो आप जो hand चाह है वो यहां से select कर लेता है मैं simply यहां से यह select करूँगा and again मैंने ok press किया और ok press किया अब देखे कि मैंने sbg photo जो है वो import की है तो यह भी हमारा sketching property में आ जाएगा मैं इसे play करता हूँ तो यह था कि कैसे project create करते हैं अगर आपको import करना हो तो simply यहां से जाएगे और publish है ना publish आप YouTube पे कर सकते हैं आप save नहीं कर सकते हैं इसे और अगर आप direct YouTube पे upload करते हैं तो यह जो icon है यहां पे watermark है वो इसका रह जाएगा यहां पर फिर से मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप इसका commercial use करना चाहते हैं तो आपको paid या pro plan लेना होगा तो चलिए अगर हम लोग pro की बात कर रहे हैं तो इसकी भी हम लोग pricing देख लेते हैं यह है video scribe का plan अगर आप annually पे करते हैं तो आपको 162 dollar पे करने पड़ेंगे अभी actually offer चल लहा है otherwise आपको 198 dollar पे करने पड़ेंगे annually अगर आप इस plan को लेते हैं तो आपको 13 dollar per month पड़ेगा अगर आप monthly plan use करना चाहते हैं तो 29 dollar आपको पे करने पड़ेंगे pro version के लिए यह सारी options है आप इसमें one time payment भी कर सकते हैं आप चाहें तो एक बार में ही खरीद लें lifetime के लिए तो आपको अभी जैसे offer price है 580 dollar otherwise 665 dollar आपको पे करने पड़ेंगे तो जितने भी whiteboard animation की software है उसमें सबसे जो सस्ता software है वो यही है तो यह था video subscribe के बारे में इसका main function sketching है अगर आपको sketching पसंद है तो आप इस software को choose कर सकते हैं तो चलिए अब next website के ओर चलते हैं जिससे हम animation create कर सकते हैं number one पे है go animate तो चलिए इसकी website में चलते हैं और देखते हैं कि इसे मैंने number one पे क्यों रखा है तो simply आप अपने link पार में go animate dot com यह है go animate का website जहां पर आप animation create कर सकते हैं यहां पर भी आपको पहले sign up करना होगा आपको 15 days का trial यहां पे मिलेगा मैं आपको सीधे interface के तरफ ले चलता हूँ यह है video editing का interface मेरे पास अभी यहां पे blank page है मैं यहां पे कुछ characters डालता हूँ सबसे खास बात इसकी यह है कि आप यहां से जैसे एक कोई character यहां से choose करते हैं फिर उसकी बहुत सारे character उसके बहुत सारे pause बहुत सारे emotions available हैं for example मैं यहां पे इस character को select करता हूँ यह मेरे timeline में आ गई और मैं इसे चाहूँ तो यहां से resize कर सकता हूँ मैंने यहां से resize किया और अब देखिए जैसे मैं इस पे click करता हूँ तो यहां पे देखिए उससे related बहुत सारे emotions उसी character के सबसे खास बात यही तो उसी character के यहां पे बहुत सारे pose हैं बहुत सारे style हैं तो आप यहां से choose कर सकते हैं कि आपको किस तरह का चाहिए यहां पे बहुत सारी category है eat and drink, emotions emotions में जैसे देखते हैं इसमें कुछ animations होंगे कुछ सिर्फ pictures होंगे जैसे यह picture मैंने select किया ओके यह emotions हैं इसके अब next हम लोग चल सके enter and exit effect में यह हमारे project पर कैसे आएगा और कैसे जाएगा तो add inter motion यहां पे enter मैंने select किया हुआ style आप यहां से choose कर सकते हैं slide जो है अभी यहां पे slide है जैसे कि मैं इसे play करके देखता हूँ preview अगर हम इसे करते हैं तो यह देखिए simply यह slide होकर किया जाया उपर से नीचे की तरफ है नव इसमें हम कुछ अलग effect डालना चाहते हैं तो यहां से आप choose कीजिए किस तरह का effect आप डालना चाहते हैं यहां पे आप उसको preview करके भी देख सकते हैं कैसा effect होका मैंने यह select किया wipe तो यह inter effect हो गया उसी तरीके से अगर हमें exit effect डालना हो तो यहां से add में click करूंगा और यह हमारा exit effect हो गया तो यहां पे भी हम वही रहने देते हैं अब इसे अगर हम preview करके देखते हैं यह देखे कुछ इस तरीके का effect आपको यहां पर देखेगा इसमें आप और भी characters include कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़े हैं props है यहां पर available text अगर आपको include करना हो आप text include कर सकते हैं है ना simply double click करके आप इसे edit कर सकते हैं इसमें भी आप उसी तरीके से आप intro and exit effect आप डाल सकते हैं add intermotion यह कैसे आएगा और कैसे जाएगा किस तरफ से आएगा कैसा effect होगा यहां से अगर आपको extra page include करना हो तो आप यहां से extra page include कर सकते हैं यहां पर और भी बहुत सारे option हैं आप यहां पर import कर सकते हैं media अगर आपको import करना हो तो आप simply drag करके यहाँ पे डाल सकते ही यहाँ पे कुछ templates already available है उसके according आप editing करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते ही music आप include कर सकते ही इसमें यहाँ पे already बहुत सारे tracks दिये हुए है आप शहें तो अपनी भी upload कर सकते हैं तो इसमें जो सबसे खास बात यह है कि इसमें characters की collections है वो बहुत ज़ादा है और आप यहाँ से एक simple character choose किजिए और उसके फिर आपको बहुत सारे style, बहुत सारे emotions आपको मिल जाएंगे add movement और भी बहुत सारे option हैं यहाँ पे तो अगर आपको finally आपका project जो है वो preview करना हो अगर आप इसका commercial use करना चाहते हैं तो आपको paid या pro plan लेना होगा तो इसका भी हम लोग मंत्री plan देखेंगे यह देखिए कुछ ऐसा effect है यहाँ पर तो अगर आप professional type animation बनाना चाहते हैं तो I think go animate आपके लिए best होगा अब हम लोग देखते हैं कि इसका plan कौन कौन सा है तो इसका जो सबसे पहला plan है go publish जो कि 39 dollar per month का plan है उसके बाद go premium है जिसका 79 dollar per month का plan है and go team 159 dollar per month और इसमें आप देख सकते हैं कि क्या-क्या extra features है तो मैंने आपको तीन website के बारे में बताया number 1 पे go animate, number 2 पे video scribe and number 3 पे power tune अगर आपको इस catching पसंद है तो आपके लिए video scribe best software होगा और वो काफी सस्ता भी है तो आप खुद से decide कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा software, कौन सा website best है आप उसकी website पे visit कर सकते हैं नीचे description में लिए दी गई है तो ये था कि कैसे animation create करते हैं और उसके लिए कौन सा software या website यूज कर सकते हैं और यहाँ पर मेरी एक request है कि आप लोग प्लीज ऐसे comment या ऐसे सवाल मत पूछना कि वीडियो subscribe का you know crack कहा मिलेगा या फिर go animate का watermark कैसे remove करेंगे इस तरह के questions या फिर free में कहां से मिलेंगे इस तरह के questions प्लीज आप प्लीज मत पूछना क्योंकि मेरे पास इसके जवाब नहीं है तो I think ये वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा अगर आप animation में interested है तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please like कीजे and share कीजे ऐसे ही और भी updates के लिए आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते ही subscribe करने से फायदा ये होगा कि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको उसकी notification आ जाएगी तो इस तरह के से आप मेरी कोई भी वीडियो मिस नहीं कर सकते हैं तो आपने अगर अभी तक subscribe नहीं किया है तो आप पहले subscribe कर लें और अगर आपने already subscribe किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शक्रिया and finally you know thank you for watching